हेलो फ्रेंड, मैं हूँ सोनल Sonals Recipe में आप सबका स्वागत है। तो गर्मियों में छोटों से लेकर बड़ों तक सबको आइसक्रीम खाना बहुत पसंद होता है, लेकिन मार्केट स्टाइल आइसक्रीम घर पर कैसे बनाते हैं और इसको कैसे बनाया जाता है आज की वीडियो में हम देखेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एकदम क्रीमी सा सॉफ्ट सा मार्बल इफेक्ट वाला Jello Mello Ice-Creame यहाँ पर हमने बनाया है और आप इसका कलर इफेक्ट भी देख सकते हैं कितना अट्रैक्टिव है। खास करके बच्चों को ये आइसक्रीम बहुत पसंद आती है क्योंकि कलरफुल आइसक्रीम होती है और दिखने में भी ये बहुत ही अट्रैक्टिव होती है और खाने में उतनी ही टेस्टी। तो आप देख सकते हैं ना एकदम बढ़िया वाली आइसक्रीम। ये देखिए क्या बात है, कितनी मस्त सुंदर सॉफ्ट और क्रीमी आइसक्रीम बिल्कुल मार्केट स्टाइल हमारी बनकर यहाँ पर रेडी है। तो आइए फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल का छोटा सा सॉन्ग सुन लीजिए। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने हेवी बॉटम वाला एक पतीला लिया है, उसमें डाल रही हूँ भैंस का दूध वन कप लिया है यानी कि ढाई सौ एम एल। अब इसमें जाएगा half T B S P cornflour. अब डालेंगे milk powder one fourth cup ली है और वन फोर्थ कप ही जाएगी शक्कर। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। ये देखिए अब इसको हमें गैस पर रखना है, बिल्कुल धीमे आंच पर इसको पकाना है और कंटिन्यूअस चलाते रहना है ताकि ये नीचे से जले ना। तो इसको पकने में पाँच से दस मिनट लगेंगे, एक उबाल लानी है हमें। तो आप देख सकते हैं पाँच से दस मिनट बाद ये काफ़ी गाढ़ा हो गया और इसमें उबाल आनी स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ पर मैं गैस बंद कर रही हूँ और इसको बीच-बीच में हिलाने वाली हूँ ताकि ये नीचे से जले ना और इसको ऐसे ही ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे। अब मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक दूसरा बाउल, उसमें डाल रही हूँ व्हिपिंग क्रीम जो केक सजाने में हम इस्तेमाल करते हैं वही क्रीम है, किसी भी ब्रांड की आप ले सकते हैं। अब इसको बीटर की सहायता से हमें अच्छे से बीट कर लेना है। ये देखिए, और जो क्रीम हम यहाँ पर व्हिपिंग क्रीम जो यूज़ कर रहे हैं वो बिल्कुल चिल्ड होनी चाहिए, नॉर्मल टेम्परेचर की बिल्कुल ना ले, चिल्ड होगी तभी वो अच्छे से बीट हो पाएगी। तो यहाँ पर हमारी जो क्रीम है अच्छे से गाढ़ी होती जा रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो हमें केक जितनी वो थिक नहीं बनानी है, थोड़ी सी उससे पतली रखनी है। ये देखिए एकदम परफेक्ट हमारी क्रीम, क्रीम बीट होकर रेडी है। ये देखिए इसके पॉइंट बिल्कुल मुड़ रहे हैं, इसी तरह का स्ट्रक्चर चाहिए। अब इसको हमें अच्छे से मिला लेना है। अब इसमें डाल देंगे हम कंडेंस मिल्क। तो यहाँ पर मैं half sorry one fourth cup condense milk add कर रही हूँ।
ये देखिए, कंडेंस मिल्क हमारे आइसक्रीम को रिचनेस देगा, एक अच्छा सा स्ट्रक्चर देगा, जिससे हमारे आइसक्रीम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मार्केट स्टाइल लगेगी खाने में। अब जो मिश्रण हमने ठंडा होने के लिए रखा था उसको हम छान लेंगे ताकि उसमें जो भी लम्स आए हुए हैं वो अलग हो जाए और हमारे आइसक्रीम में ना आए लम्स, इसलिए हम इसको छान लेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ये जो बेस हमने ठंडा होने के लिए रखा था वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है और उसको छान लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। ये देखिए एकदम बढ़िया सा हमारा बेस आइसक्रीम बेस बनकर रेडी है। इससे आप वैनिला आइसक्रीम या फिर बटरस्कॉच आइसक्रीम, कई तरह के आइसक्रीम बना सकते हैं, लेकिन हम जेलो मेलो बना रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ जेली चॉकलेट्स काट कर ली है, कुछ पीसेस में काट लिया है जेली चॉकलेट्स को, उनको मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। या और ये है टूटी फूटी, ये भी इसमें डाल रही हूँ। और हमें दो इसेंस लगेंगी, ये है आइसक्रीम इसेंस। तो ये मैं हाफ टी एस पी ले रही हूँ, half T S P ice cream essence डालूँगी। ये देखिए, और हाफ के भी, हाफ टी एस पी के भी हाफ ये मैं डाल रही हूँ वैनिला इसेंस। अगर आपके समझ में नहीं आ रहा है कितना मेजर लेना है, कैसे लेना है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से एक्सेस कर सकते हैं। ये देखिए सारे मेजरमेंट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देने वाली हूँ। अभी इन सारी चीज़ों को पहले हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, आप चाहे तो ऐसी वाइट वाली आइसक्रीम सेट करने के लिए रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं मार्बल इफेक्ट देने वाली हूँ इसको अट्रैक्टिव बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैं जो हमने बैटर बनाया है, जो जेली मेली चॉकलेट मिक्स किया हुआ बैटर है हमारा, उसको दो हिस्सों में बांट रही हूँ। तो दो बाउल में मैं थोड़ा-थोड़ा बैटर निकाल रही हूँ और एक हिस्सा मैं वाइट वाला ही रखने वाली हूँ। तो ये देखिए तीन साइड में मैंने वही सेम बैटर निकाल लिया है इस तरह से। ये देखिए, ये जो दो बाउल मैंने लिए हैं छोटे वाले, इसमें मैं कलर करने वाली हूँ और ये वाइट वाला साइड में रख रही हूँ। अभी इसमें डालेंगे हम रेड कलर। अभी ये जेल कलर में यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। तो एक बाउल में रेड कलर डाला है और एक में डाल रही हूँ पिंक कलर। ये पिंक कलर है। अभी इन दोनों कलर को हमें हमारे बेस के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए रेड कलर यहाँ पर मैं मिक्स कर रही हूँ और आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर इसको आया है, एकदम परफेक्ट कलर आया है। ये देखिए बहुत ही आसान है, बहुत ही आप जो मन चाहे वो कलरिंग इसको कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर रेड और वाइट और पिंक कलर में दिखाया है। अब ये पिंक कलर यहाँ पर मैं मिक्स कर रही हूँ। तो हमारे तीन कलर यहाँ पर बनकर रेडी है, वाइट, पिंक और रेड। अभी इनको हमें अच्छे से सेट होने के लिए रखना है। हमारा आइसक्रीम बनकर बिल्कुल रेडी है।
आपके पास कलर नहीं होंगे तो आप वाइट वाला आइसक्रीम भी ऐसे ही सेट होने के लिए रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक एयर टाइट कंटेनर, उसमें डाला है पिंक बैटर, उसके बाद डाल रही हूँ रेड वाला बैटर और उसके बाद डालूँगी वाइट वाला बैटर। तो ऐसे ही वन बाय वन में pink red white, pink red white ऐसा रिपीट करते जाऊँगी जब तक कि हमारा बैटर ख़त्म ना हो, तब तक मैं इसी प्रोसेस को रिपीट करने वाली हूँ। ये देखिए, जब हम स्कूप निकालते हैं ना तो एकदम कलरफुल हमारी आइसक्रीम दिखाई देती है, तो खाने में भी ये बहुत अट्रैक्टिव लगती है और टेस्ट में भी बहुत अच्छी लगती है। तो इसको मैं हल्का सा टॉस करूँगी। ये देखिए, ये देखिए स्पैचुला से मैं हल्का सा इसको मिक्स कर रही हूँ, ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। तो ये देखिए अच्छे से मैं मैंने इसको मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कितना अच्छा मार्बल इफेक्ट इसको आया है। अब इसको टैप करेंगे और इसका ढक्कन कवर करके हमें सात से आठ घंटे के लिए डीप फ्रीज करना है। तो सात से आठ घंटे बाद आप देख सकते हैं हमारी जो आइसक्रीम है वो अच्छे से सेट हो गई है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ स्कूप निकाल के, तो देख सकते हैं एकदम बढ़िया सी सॉफ्ट सी हमारी Jello Mello Ice-Creame बनकर बिल्कुल रेडी है। ये देखिए, है ना आसान रेसिपी, बहुत ही कम चीज़ों में बनने वाली और बहुत ही इजी प्रोसेस है। आप इसको वन मंथ के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। और आप देख सकते हैं एकदम मार्केट स्टाइल घर पर कुछ ही इंग्रेडिएंट के साथ हमारी सॉफ्ट सी क्रीमी सी आइसक्रीम बनकर रेडी है। है ना बढ़िया वाली, क्या बात है, बहुत ही मस्त आइसक्रीम बनी थी और मेरी बच्ची को तो बहुत पसंद आई। पर फ्रेंड, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे Sonals Recipe चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले। तो फ्रेंड चलिए मिलेंगे नेक्स्ट किसी आइसक्रीम रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।